Wildmutt Ben 10 का इकलौता ऐसा एलियन डॉगी जिसके पास आईज ना होने के बावजूद वो सब कुछ देख सकता था। तो आज हम Wildmutt के ओरिजिन और उसकी back story and power ability के बारे में जानने वाले हैं। तो ये वीडियो काफी ज्यादा औसम होने वाली है, इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको Wildmutt की स्पीसीज के बारे में बता देता हूँ। इसकी स्पीसीज का नेम है वल्पी मैंसर और इसका जो होम वर्ल्ड है उसका नाम है वल्पिन। Wildmutt की फर्स्ट अपीयरेंस हमें Ben 10 classic में देखने को मिल गई थी। और आपको मैं बता दूं कि गाइस Wildmutt Ben 10 का इकलौता ऐसा एलियन है जिसका यूज Ben 10 ने सेकंड नंबर पे किया था, क्योंकि सबसे पहले बेन ने जो है हीट ब्लास्ट का यूज किया था, उसके बाद बेन ने जो है Wildmutt का यूज किया था। Wildmutt मुझे पर्सनली काफी ज्यादा अच्छा लगता था क्योंकि गाइस जब भी Ben 10 Wildmutt का यूज करता था उस टाइम पे जो प्रोसेस होता था Wildmutt में ट्रांसफॉर्म होने का वो काफी ज्यादा औसम था। अब Wildmutt की पर्सनैलिटी के बारे में बात कर लेते हैं। तो Wildmutt की जो पर्सनैलिटी है वो एक डॉगी के जैसी है, उसके पास अपनी आईज नहीं है लेकिन उसके बाद भी Wildmutt सब कुछ देख सकता है। और अगर इसकी पावर एबिलिटी की बात करें तो गाइस Wildmutt बिना देखे किसी को भी सूंघ सकता है, वो हर एक छोटी से छोटी हलचल को पहचान सकता है और अपने ओपोनेंट को काफी जल्दी हरा देता है। Wildmutt जो है काफी दूर तक जंप कर सकता है, वो दीवारों पे चल सकता है। Wildmutt काफी बड़ी बड़ी बिल्डिंग पे आराम से चढ़ सकता है। और इसकी अगर स्पीड की बात करें तो गाइस एक डॉगी की तरह इसकी स्पीड का जो लेवल है वो काफी ज्यादा है। अब इसकी बैक स्टोरी के बारे में बात करें तो गाइस जब एजमत ने Wildmutt का डीएनए ओमनिट्रिक्स में कलेक्ट किया था उस टाइम पे गाइस एजमत ने Wildmutt का डीएनए इसलिए ओमनिट्रिक्स में डाला था क्योंकि एजमत को वल्पी मैंसर जो है काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगे थे, क्योंकि इनके पास आईज ना होने के बाद भी वल्पी मैंसर सब कुछ देख सकते थे। इसलिए एजमत ने फैसला किया कि वो वल्पी मैंसर को भी ओमनिट्रिक्स में डालेगा। और जैसा कि Ben 10 classic में हमें देखने को मिला था कि बेन ने सेकंड टाइम Wildmutt का ही यूज किया था। उसके बाद Wildmutt हमें Ben 10 Ultimate Aliens में देखने को मिला था और वहां पे हमें Wildmutt का अल्टीमेट ट्रांसफॉर्मेशन भी देखने को मिला। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Wildmutt जो है बोल नहीं सकता था, लेकिन जैसे ही Wildmutt अल्टीमेट Wildmutt में ट्रांसफॉर्म होता है उस टाइम पे Wildmutt बोल सकता है। अब Wildmutt के बारे में मैं आपको एक और बात बता दूं, आप लोगों ने नोटिस नहीं किया होगा लेकिन गाइस Wildmutt की जो नाक है वो उसके फेस पे नहीं बल्कि Wildmutt की गर्दन पे है। और आपको बता दूं कि गाइस Wildmutt के फेस पे उसके खुद के कान भी नहीं है, उसकी नाक जो उसके गर्दन पे है उसी की मदद से गाइस Wildmutt जो है सुन भी सकता है। और Wildmutt के पास अपने सेंसर्स है जिनकी मदद से Wildmutt हर एक छोटी से छोटी हरकत को पहचान लेता है। Wildmutt की अपीयरेंस हमें Ben 10 ओमनिवर्स में भी देखने को मिली थी, जहां पे Ben 10 ने कई बार Wildmutt का यूज किया था। तो गाइज ये था Ben 10 का वो एलियन डॉगी जिसके पास आईज ना होने के बावजूद वो सब कुछ देख सकता था। तो गाइज आप लोग कमेंट करके बताना कि आपको Wildmutt अच्छा लगता है या नहीं, और अगर वीडियो में कोई भी इन्फॉर्मेशन मुझसे रह गई है तो आप लोग नीचे कमेंट करके मुझे बता देना। तो आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसे अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इस वीडियो को देख पाए। तो मिलेंगे हमारे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग ये वाली वीडियोस देख सकते हो।